चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग question नंबर तीन को सॉल्व करते हैं। देखिए question नंबर तीन में क्या कहा जा रहा है। question नंबर तीन में कहा जा रहा है, एक जीवन बीमा एजेंट सौ पॉलिसी धारकों की आयु के बंटन के निम्नलिखित आंकड़े ज्ञात करता है। माध्यक आयु परिकलित करिए। हमें क्या निकालना है? हमें माध्यक आयु निकालनी है यदि पॉलिसी केवल उन्हीं व्यक्तियों को दी जाती है। किसको दी जाती है? उन्हीं व्यक्तियों को दी जाती है जिनकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो परंतु 60 वर्ष से कम हो। तो स्टूडेंट देखिए, इसके लिए हमें डेटा क्या दिया है, हमें सारणी क्या दी गई है, आप लोग इस टेबल को देखिए। टेबल में हमें दिया है आयु हमें वर्षों में दी गई है और जो पॉलिसी धारक हैं, पॉलिसी धारकों की संख्या भी हमें दी गई है। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या दिया है, 20 से कम कितने पॉलिसी धारक हैं, दो हैं, 25 से कम छः हैं, 30 से कम 24 हैं। इससे आप क्या समझ रहे हो? देखिए 20 से कम दो हैं, 25 से कम छः हैं, तो जो 25 से कम है, 25 से कम वाले के अंदर ये 20 से कम वाला भी आ रहा है। इसी तरीके से देखिए 35 से कम कितने हैं, 45 हैं, इसमें कौन शामिल हो जा रहा है, इसमें ये सभी शामिल हो जा रहे हैं, ये भी आ रहा है पूरा, ये आ रहे हैं। तो देखिए इसमें से, इसमें देखिए 40 से कम वाले में 78 लोग हैं, यानी कि 35 से कम वाला भी इसमें शामिल है। देखिए 50 से कम वाले में जो 45 से कम वाले सारे हैं सब लोग इसमें शामिल हैं। तो इस तरीके से देखिए ये हमें क्या दिया है, यहाँ पे हमें संचयी बारंबारता दी गई है। तो हमें संचयी बारंबारता दी गई है। सबसे पहले हम लोग बारंबारता निकालेंगे और उसके बाद माध्यक को निकालेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने इसको कुछ इस तरीके से टेबल बनाया है। अब देखिए 20 से कम वाले हमारे कितने हैं, दो हैं, तो लिख लीजिए 20 वर्ष की आयु से कम वाले कितने हैं, दो हैं। 20 से कम, 20 से कम कितने हैं, पॉलिसी धारक दो हैं। अब 20 से कम दो हैं तो इसकी बारंबारता क्या हो जाएगी, दो। और देखिए ये जो हमें आयु वर्षों में दी गई है इसको हम लोग अंतराल के रूप में लिखेंगे, वर्ग अंतराल के रूप में लिखेंगे। देखिए कैसे लिखते हैं, देखिए 20 से कम हमारा कितना हो गया, दो हो गया। अब देखिए 25 से कम, 25 से कम में 20 से कम वाला भी शामिल हो जा रहा है। इसके लिए हम लोग वर्ग अंतराल क्या लिखेंगे, इसके लिए हम लोग वर्ग अंतराल लिखेंगे 20 से 25। क्या लिखेंगे, 20 से 25। और 20 से 25 वालों की संख्या कितनी है, देखिए 6 है। तो ए हमें 6 दिया गया है, ए हमें 6 दिया है।
हमें सिक्स दिया है तो हमें बीस से पच्चीस के बीच में निकालना है। तो बीस तक तो हमारा बीस से कम यहाँ हो ही गया है। बीस से पच्चीस के बीच में क्या हो जाएगा? इस सिक्स में से इस दो को घटा देंगे तो हमें बीस से पच्चीस की बारंबारता मिल जाएगी। तो सिक्स में से टू घटाइए, क्या हो जाएगा? फोर। नेक्स्ट देखिए, हमारा बीस से पच्चीस हुआ, अब यहाँ पे देखिए तीस से कम। तीस से कम यानी कि हम लोग देखेंगे कहाँ से? पच्चीस से तीस तक। पच्चीस से तीस तक। पच्चीस से तीस तक हमें कितना पॉलिसी धारकों की संख्या दी गई? चौबीस। हमारी यहाँ पे बारंबारता क्या हो जाएगी? इस चौबीस में से सिक्स घटा देंगे तो हमें पच्चीस से तीस की बारंबारता मिल जाएगी। कितना हो जाएगा? अट्ठारह। नेक्स्ट देखिए, पैंतीस से कम, पैंतीस से कम कितना है? फोर्टी फाइव है। हम लोग तीस से पैंतीस के बीच में देखेंगे। तीस से पैंतीस हमारा क्या हो जाएगा इसकी बारंबारता? देखिए इसकी संचयी बारंबारता पैंतालीस है तो बारंबारता क्या हो जाएगी? पैंतालीस में से चौबीस घटा दीजिए। तो पैंतालीस में से चौबीस घटाइए, देखिए क्या हो जाएगा? Twenty one. नेक्स्ट, पैंतीस से चालीस क्या हो जाएगा? देखिए चालीस से कम की बारंबारता में सेवेंटी एट दी गई है। चालीस से कम की बारंबारता में सेवेंटी एट दी गई है। आप लोग यहाँ पे देखिए, हमें सेवेंटी एट दिया है। तो इसकी बारंबारता क्या हो जाएगी? अठहत्तर माइनस पैंतालीस, आठ में से पाँच घटाइए क्या हो जाएगा? तीन, और सात में से चार घटाएंगे क्या हो जाएगा? तीन। नेक्स्ट देखिए, चालीस से पैंतालीस हमारा क्या हो जाएगा इसी तरीके से? पैंतालीस से कम की में बारंबारता एट्टी नाइन दी गई है। तो एट्टी नाइन में से हम लोग इसको घटा देंगे सेवेंटी एट, तो हमें चालीस से पैंतालीस की बारंबारता मिल जाएगी। घटाइए, नौ में से आठ गया कितना हो गया? एक, और आठ में से सात गया कितना हो गया? एक। नेक्स्ट देखिए, हमारा पैंतालीस से पचास कितना हो जाएगा? हमें पैंतालीस से कम हमारा नवासी है, पचास से कम कितने हैं? बानवे हैं। पचास से कम बानवे हैं, और बानवे में से एट्टी नाइन हम घटा देंगे तो हमें पैंतालीस से पचास की बारंबारता मिल जाएगी। घटाइए, बारह में से नौ गया कितना हो जाएगा? तीन, और आठ में से आठ गया जीरो। नेक्स्ट देखिए, इसी तरीके से हमारा पचास से पचपन कितना हो जाएगा? इसकी बारंबारता क्या हो जाएगी? नाइन्टी एट में नाइन्टी एट में से नाइन्टी टू घटा दीजिए, क्या हो जाएगा? सिक्स। चलिए हमारा देखिए पचपन से साठ क्या हो जाएगा? पचपन से साठ, सौ में से अट्ठानवे घटा दीजिए, क्या हो गया? दो। तो स्टूडेंट देखिए, इस तरीके से हमने बारंबारता निकाल ली। हमें संचयी बारंबारता दी गई थी, हमने बारंबारता निकाल लिया। तो हमारे पास बारंबारता आ गया है। अब हमें क्या निकालना है? हमें माध्यक निकालना है। तो माध्यक निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या होता है?
माध्यक निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C F upon में एफ इंटू में एच। तो सबसे पहले हम लोग एन निकालते हैं। देखिए हमारा एन क्या हो जाएगा, ये जो हमारा आता है क्या है, एन है, एन, एन कितना है, हंड्रेड है। तो एन इज इक्वल टू क्या है, हंड्रेड है। हम लोग एन बाई टू निकालते हैं तो एन बाई टू कितना हो जाएगा, इसका हाफ कर दीजिए, सौ बटे में दो कितना हो जाएगा, पचास। अब हम लोग उस वर्ग अंतराल को देखेंगे जिसकी संचयी बारंबारता पचास से अधिक और इसके नियरेस्ट है, पचास के, पचास से अधिक है और पचास के पास हो। तो यहाँ पे देखिए पचास से अधिक, ये सेवेंटी एट है, पचास से अधिक है और अधिक में पचास से अधिक है और अधिक में सबसे पास यही है, उसके बाद एट्टी नाइन है, नाइन्टी टू है, तो पचास से अधिक है और उसके पास में यही वाली वैल्यू है। तो इसका जो वर्ग अंतराल है वो हमारा क्या हो जाता है, ये हमारा माध्यक वर्ग हो जाता है। तो लिख लीजिए ये हमारा क्या है, माध्यक वर्ग है। माध्यक वर्ग की जो बारंबारता होती है वो हमारा एफ होता है और माध्यक वर्ग के ठीक पहले जो हमारा वर्ग अंतराल होता है इसकी जो संचयी बारंबारता होती है वो हमारा सी एफ होता है। तो चलिए हम लोग लिख लेते हैं हमारा माध्यक वर्ग क्या है। माध्यक वर्ग हमारा है पैंतीस से चालीस। ये जो माध्यक वर्ग की निम्न सीमा होती है वो हमारा क्या होता है, एल होता है। L is equal to thirty five हो जाएगा, एफ इज इक्वल टू हमारा थर्टी थ्री है, सी एफ हमारा कितना है, सी एफ हमारा फोर्टी फाइव है। एच की बात कर लें, एच क्या हो जाएगा, देखिए चालीस माइनस पैंतीस हमारा एच कितना है, फाइव है। तो स्टूडेंट देखिए इस तरीके से हमने सारी वैल्यूज़ निकाल ली। अब हम लोग इन वैल्यूज़ का यूज इस फार्मूले में करेंगे और माध्यक निकाल लेंगे। तो चलिए हम लोग माध्यक निकालते हैं। तो वैल्यूज़ रख दीजिए, माध्यक इज इक्वल टू होता है L plus N by two minus C F upon में एफ इंटू में एच। तो वैल्यूज़ रख दीजिए, एल कितना है, एल हमारा थर्टी फाइव है तो हमने थर्टी फाइव यहाँ पे राइट किया, plus N by two, N by two कितना है देखिए पचास है, सी एफ कितना है पैंतालीस है, पैंतालीस राइट कर दीजिए, अपॉन में एफ, एफ कितना है थर्टी थ्री है, यहाँ पे हमने थर्टी थ्री राइट किया। नेक्स्ट देखिए इंटू में एच, एच कितना है फाइव है, यहाँ पे हमने फाइव लिखा। चलिए अब हम लोग इसको हल कर लेते हैं।
हल करिए, पैंतीस प्लस पचास में से पैंतालीस घटाइए कितना हो जाएगा? फाइव अपॉन में थर्टी थ्री इंटू में क्या हो जाएगा? फाइव। पैंतीस प्लस पाँच पचे कितना हो जाएगा? पच्चीस बटे में तैंतीस। इस तरीके से हो गया। चलिए हम लोग इसमें से पाँच कॉमन कर लेते हैं। कितना हो गया? सेवन प्लस पाँच बटे में तैंतीस। इससे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके ऐड कर लीजिए। मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा? सात गुणे तैंतीस प्लस पाँच बटे में तैंतीस। हल करिए, फाइव इंटू में सात त्रिक इक्कीस के एक हासिल दो, सात त्रिक इक्कीस दो तेईस, प्लस में पाँच बटे में तैंतीस। सॉल्व कर लीजिए, दो सौ इकतीस प्लस पाँच क्या हो जाएगा? दो सौ छत्तीस। Five into two thirty six upon में थर्टी थ्री, इतना हो गया। चलिए हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। तैंतीस से दो सौ छत्तीस में भाग दे दीजिए। तो चलिए हम लोग यहाँ पे भाग दे करके देखते हैं, भाग दीजिए। तैंतीस को भाग देना है दो सौ छत्तीस में, तैंतीस से भाग देना है दो सौ छत्तीस में। देखिए कितनी बार जाएगा, तैंतीस और सत्ते हम सेवन टाइम्स लेकर के जाएं, देखिए क्या हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस के एक हासिल दो, सात त्रिक इक्कीस दो तेईस, दो सौ इकतीस हो गया। छः में से एक घटाई कितना हो जाएगा? पाँच, एक कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे दशमलव लगाइए, ये पचास हो गया। कितनी बार जाएगा? एक बार, तो लेकर के जाइए। दस में से तीन गया सात, और यहाँ पे बचा चार, चार में से तीन गया एक, सत्रह हो गया, एक सौ सत्तर हो जाएगा। कितनी बार जाएगा देखिए, तैंतीस पंचे एक सौ पैंसठ, तीन पंच, तीस पंचे डेढ़ सौ, पाँच तिया पंद्रह, कितनी बार जाएगा? पाँच बार। यहाँ पे हमारा कितना हो गया? एक सौ पैंसठ, पाँच सत्तर, पाँच आ गया, जीरो बढ़ाइए, कितनी बार जाएगा? एक बार। यहाँ पे क्या हो जाएगा? थर्टी थ्री, फिर हमारा क्या आ जाएगा? सत्रह, एक सौ सत्तर करेंगे फिर पाँच बार, ऐसे हमारा चलता जाएगा। तो हमारे पास क्या आ गया, लिखिए, हमारे पास आ गया है फाइव इंटू में, यहाँ से देखिए क्या है, seven point one five one five, seven point one five one five, multiply कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच एक के पाँच दो सात, पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच एक के पाँच दो सात, और क्या हो जाएगा पाँच सात पैंतीस। तो इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख लेंगे, पैंतीस दशमलव सात पाँच। ये हमारा क्या है, ये हमारा माध्यक आ गया। तो हमें क्या निकालनी थी, निकालना था, हमें माध्यक आयु परिकलित करनी थी, तो माध्यक आयु हमारे पास आ गया। लिखिए अतः, अतः माध्यक आयु बराबर पैंतीस दशमलव सात पाँच वर्ष है। तो my dear student, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व किया। तो चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.